उस समय उनको राक्षस बोलते थे, आज उनको कांग्रेसी बोला जा रहा है।
विपक्षी को उठा करके आप बीजेपी में ज्वाइन करा रहे हैं, तो लोकतंत्र के लिए कहाँ तक बेहतर है ये?
भाई साहब, हम तो जो साफ सोच के व्यक्ति हैं, सबके सब आ रहे हैं, उनको ज्वाइन करा रहे हैं। अब विपक्ष को अगर मजबूत करना, विपक्ष वालों से भेजना, हम सलाह देंगे कि भाई तुम भी जरा सही मेन स्ट्रीम में आओ, हमारे पास आओ, फिर इसकी जरूरत क्या है।
हर आदमी के अंदर से ना दिल से वो बोलता है, हम भाजपा ही, कांग्रेस में डर जाता है।
समाज सेवक पहले प्रधान भी रहे हैं सलेमपुर राजपूताना से, ऐसा नहीं है। और अक्षय प्रताप जी के साथ जुड़कर एक टीम के साथ, देखिए एक माला को एक एक मोती की जरूरत पड़ती है।
तो अगर मंदिर नहीं बना होता तो बीजेपी ज्वाइन करने का कोई मतलब नहीं था।
नहीं, फिर भी था, अंदर मन में तो फिर भी है, लेकिन कई पीढ़ियां चली गई हमारी इस चीज़ में।
अब मंदिर तो भगवान राम ने खुद बनाया।
मंदिर किसने बनवाया?
हम तुम क्या, हमारी सांसें तुम्हारी, हमारी किसके हाथ में है? राम के हाथ में।
राहुल गांधी तो न्याय यात्रा निकाल रहे हैं।
कि उनके साथ अभी तक न्याय नहीं हुआ तो न्याय यात्रा निकाल के क्या करेंगे?
क्योंकि अब ऐसा कौन रह गया इस भारत में जो माननीय मोदी जी का विरोध करे।
डिक्टेटरशिप ज़्यादा बढ़ गई है मतलब।
जिसको राष्ट्र की चिंता है वो भाजपा में आएगा।
जन विश्वास और जमीन पर कार्य। अब नारों में काम नहीं होता है, ना भाषणों से विकास होता है। आज मोदी जी के नेतृत्व में विकास तो अपनी आंखों से देख रहे हैं, और जब विकास आंखों से दिखाई देता है तो जन समर्थन मिलना स्वाभाविक होता है। बड़ी संख्या में लोग हमसे जुड़ रहे हैं। आज Haridwar Roorkee के अंदर भी जो हमारे युवा के अनेकों युवा साथी पार्टी से जुड़े हैं, मैं सबका स्वागत करता हूं इस विश्वास के साथ कि इस बार की लोकसभा की जीत जो हमने पाँच लाख का अंतर बोला है, उससे ज़्यादा से हम जीते, ऐसे अपेक्षा है।
कांग्रेस जब जीतती रही लगातार तो क्यों जीतती रही? क्या उसने काम नहीं किया? आप कह रहे हैं काम नहीं किया, काम नहीं किया तो जीती क्यों?
कांग्रेस के जीत के जो मूल कारण थे वो था जातिवाद, क्षेत्रवाद और सच्चाई बोलूँ तो सहानुभूति। हर नेता की मृत्यु के बाद सत्ता प्राप्त करना एक कांग्रेस का सिलसिला बन गया था। और उसके उदाहरण में दे सकता हूँ, जब जवाहरलाल नेहरू मरे उसके बाद ही लाल बहादुर शास्त्री बने, लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु के बाद इंदिरा गांधी बनी, इंदिरा गांधी की मृत्यु के बाद राजीव गांधी बने बने राजीव गांधी की मृत्यु के बाद सोनिया जी ने खुद बनना पसंद नहीं किया, ना राहुल को बनाया। कौन बने? नरसिम्हा राव बने। नरसिम्हा राव जी की मृत्यु के बाद मनमोहन सिंह जी बने। ईश्वर से प्रार्थना है मनमोहन सिंह लंबा जीवन जिए।
अच्छा सर, जैसे आप जैसे आप बता रहे हैं कि कांग्रेस की नीति रही जातिवाद, अभी जो है प्रतिपक्ष जो है आरोप लगाते हैं कि आप लोग धर्म की राजनीति।
नहीं नहीं, हम धर्म धर्म तो हमारे अंग में है, धर्म की राजनीति हम करते नहीं। धर्म की राजनीति वो लोग कर रहे हैं जो आज भारत के अंदर भगवान राम के मंदिर के अस्तित्व प्रश्न खड़ा कर रहे हैं, जिनके बड़े नेता न्यायालयों में इस बात की पैरवी करते रहे कि अयोध्या का भगवान राम का जन्म अयोध्या में नहीं हुआ। आज भव्यतम वातावरण बना, राम भारत के हर हर जाति धर्म के हृदय में राम बसे हुए हैं। उसी का परिणाम है कि इतने वर्षों बाद भव्य मंदिर बना है।
आप कांग्रेस के लोगों को राक्षसों से
देखो भाई, हमने तो कहा है ना, जब राम त्रेता युग था तो अनेकों संत ऋषि हवन करते थे, यज्ञ करते थे, उस कालखंड में विघ्न डालने का काम कुछ लोग करते थे। आज जब भारतवर्ष का हर नागरिक भगवान राम के भव्य मंदिर का अनुष्ठान कर रहा है, हवन कर रहा है और कीर्तन भजन हो रहे हैं, उसमें तो विघ्न डालने का काम किया है। अब ये संज्ञा मैं राक्षस के रूप में नहीं कर रहा, उस समय राक्षस बोलते थे, आज कांग्रेस ही बोल रहे हैं।
अच्छा कुछ लोग आज युवा
तो बात तो बात तो वही हो
उस समय उनको राक्षस बोलते थे, आज उनको कांग्रेस ही बोला जा रहा है। मैंने कहा कहा राक्षस?
चेंज कर दिया है।
अच्छा बताइए, लोकतंत्र को सही लोकतंत्र अगर हम स्थापित करना चाहते हैं तो मजबूत विपक्ष का होना जरूरी है। किताबों में भी पढ़ा है, हर राजनीतिक किताब में चीज होती है। आप विपक्ष को उठा करके हर विपक्ष के व्यक्ति को आप बीजेपी में लेकर चले आ रहे हैं, आप लेके आ रहे हैं ना,
हम नहीं ला रहे हैं। सुनिए भैया, जनता का प्रेशर जनप्रतिनिधियों पे है, जो जनप्रतिनिधि विकास के अनदेखी करेगा, जो जनप्रतिनिधि, सुनिए ना पूरी मेरी बात, मेरी मेरी पूरी बात आने दो भाई।
डिक्टेटर आप राजतंत्र हो जाएगा।
मैंने कहा कि जनता के दबाव से कारण लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी ने सबके लिए दरवाजे खोले हुए हैं। अब क्योंकि जनता का दबाव है, विकास का विरोध करने वाला राजनीति कर नहीं सकता है, इसलिए हर दल का व्यक्ति हमारे साथ आ रहा है और हम हर व्यक्ति के साथ जोड़ते हैं, उसे विचारों से जोड़ते हैं, संस्कारों से जोड़ते हैं और देश के मुख्य धारा से उसको जोड़ते हैं।
जो मोदी जी को,
Akshay Pratap ji के साथ आज जो है गुजिंदर सिंह जी, प्रधान जी और बहुत से युवा आज जुड़े हैं भारतीय जनता पार्टी में। आप ही ने उनको जो है बुलाया है, आपने सम्मानित किया है। इनके भविष्य के लिए क्या कहना चाहिए?
राजनीति में काम करने वाले कार्यकर्ता भविष्य दल के अंदर हमेशा आगे बढ़ता है। मैं उनके लिए शुभकामनाएं देता हूँ।
अच्छा, जो कांग्रेस के बड़े बड़े लीडर मोदी जी को गाली देते रहे, अभी बिहार में जैसे पलटी खा गया अभी, तो वो जो गाली देते रहते हैं अचानक आ जाते हैं बीजेपी में, साफ स्वच्छ कैसे हो जाते हैं अचानक?
भैया उनको लक्ष्य, अब जब हरीश रावत जी के सपने में भी मोदी जी आ रहे हों, भगवान राम आ रहे हों, तो सपना भी तो आधार होता है हमारा। तो हम तो आध्यात्मिक लोग हैं, धीरे धीरे लोगों को लग रहा है कि भाई क्या कर रहे हो, मोदी जी खड़े दिखाई दो, तो रातों रात लोग पलट रहे हैं, हम स्वागत करते हैं।
अभी अभी मंच से आपने कहा कि मातबर सिंह कंडारी जी के सुपुत्र जो हैं भाजपा में सम्मिलित हो गए। ऐसा क्यों होता है कि पिता कांग्रेस में चला जाता है, भाजपा पुत्र को ले लेती है? भाजपा के जो अपने कार्यकर्ता हैं उनको वो रुष्ट नहीं होते इन सब चीज़ों से?
नहीं नहीं, हमारे कार्यकर्ता रुष्ट नहीं होता है। हम तो सब लोगों को लेते हैं, जो हमसे छोड़कर जाता है हम उसकी गलती नहीं, अपनी गलती मानते हैं, हम उसे अपना नहीं बना पाए। इसलिए बीजेपी के अंदर जो आता है कभी भाजपा नहीं छोड़ता है। अनेक उदाहरण आपने देखे हैं।
यशपाल आर्य जी
नहीं, यशपाल आर्य जी का भी धीरे सुनिए ना भाई, ऐसे बहुत लोग होते हैं, मैं ये नहीं कर रहा हूँ, लेकिन हमने अपनी गलती मानी ना।
आए और गए, हाँ तो फिर
यशपाल आर्य हम अपना नहीं बना पाए, हम आज भी अवसर देते हैं यशपाल जी को, फिर अपने अब हम अपनी गलती सुधारेंगे। वहाँ।
तो भाई यशपाल आर्य जी के लिए जो है मैसेज कि अगर वो चाहें तो फिर से बीजेपी ज्वाइन कर सकते हैं, ये कहना है Uttarakhand के जो भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं उनका।
आज अनेक कार्यक्रम प्रदेश अध्यक्ष जी के यहाँ पे हैं, जिसके निमित्त ये युवाओं का एक कार्यक्रम भी है।
चलो गांव की ओर, ये भी एक कार्यशाला है जिसको, जिसका उद्घाटन हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी करेंगे Mahendra Bhatt जी। और आज ये हमारे युवा हैं अक्षय प्रताप जी। अक्षय प्रताप जी के नेतृत्व में काफ़ी युवा आज जो है भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं, जो विभिन्न पार्टियों के कुछ पदाधिकारी भी थे और उसके अलावा जो अभी किसी ने ज्वाइन नहीं किया, फ्रेश है, वो भी आज ज्वाइन कर रहे हैं। और अनेक कार्यकर्ताओं में जोश है, लगभग 80 और 90 के आसपास आज कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं, जो और उनमें उत्साह और उमंग बहुत है।
ये सवाल तो उनसे पूछूंगा मैं कि जब किसी के नेतृत्व में जब युवा टीम आती है, बीजेपी ज्वाइन करती है, किसी की कोई भी पार्टी ज्वाइन करती है, तो ये माना जाता है कि वो व्यक्ति चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक है। आपको भी लगता है ऐसा?
भारतीय जनता पार्टी में हर एक कार्यकर्ता अपना कार्य करता है। किसी को भी ये नहीं कहा जाता कि आपको चुनाव लड़ना है। चुनाव किसको लड़ना है ये हमारे शीर्ष नेतृत्व को पता होता है और कहाँ किसको लगाना है ये भी हमारा शीर्ष नेतृत्व की जिम्मेदारी है। जो भारतीय जनता पार्टी में जिस भी कार्यकर्ता को जो कार्य काम, काम दिया जाता है वो निष्ठा के साथ निष्ठापूर्वक उस कार्य को करता है।
मैं एक काम करता हूँ, फिर Akshay Pratap Singh जी से ही पूछता हूँ, चूँकि सब लोगों ने ये कहा कि भाई आपके नेतृत्व में बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं युवा। अब क्या होता है, अगर मैं मंगलोर की बात करूं तो मंगलोर में जो काजी निजामुद्दीन है वो कह रहे हैं जी हम बीएसपी वालों को कांग्रेस ज्वाइन करा रहे हैं। तो जब कोई व्यक्ति अपने नेतृत्व में ज्वाइन कराता है तो उसका उद्देश्य कहीं ना कहीं चुनाव लड़ने का होता है।
नहीं, ऐसी बात नहीं होती। हर किसी के अंदर आप तो पार्टी के लिए एक माला बना रहे हैं, एक माला में जो है कई मोती होते हैं, तो ये मोती इकट्ठे हो रहे हैं हमारे तो। और हमारे, हमारा शहर अपने आप में सफिशिएंट है, हमारे साथ के लोग हैं, जो लोग हमारे साथ पूरी शक्ति से खड़े हैं पार्टी के साथ। पार्टी ने हम पर भरोसा दिखाया, हमें ज्वाइन कराया था, तो हमारी जिम्मेदारी बनती है कि जितने हमारे साथ व्यक्ति हैं जो हमारा भी समर्थन करते हैं और जो जनहित के कार्यों में रहते हैं, उनको हम जो है पार्टी के जो है मेन स्ट्रीम में लेके आएँ, उनको कार्यकर्ता बनने का एक मौका दें। और मैं बहुत धन्यवाद करता हूं हमारी पार्टी का, हमारे सभी सीनियर्स का, जिन्होंने जो है हमें आज के दिन के लिए हमें परमिट किया, मौका दिया हमें।
लेकिन मैं कह रहा हूँ कुछ समय पहले ही तो आपने ज्वाइन किया और आप ज्वाइन कराने लगे।
हाँ, मैं
नहीं, नहीं, मैं ज्वाइन करना क्या है कि ये देखिए, सामाजिक आप क्षेत्र में रहते हैं, ज़रूरी नहीं हर आदमी पॉलिटिकली भी इन्वॉल्व रहे। हमारा कर्तव्य ये बनता है सामाजिक क्षेत्र में जितने भी लोग जुड़े हुए हों उनको अगर पॉलिटिकल मेन स्ट्रीम में हम लेके ला, ला, ला सकें, उनके थ्रू जो काम हो रहे हैं उनको भी हाईलाइट कर सकें, तो ये पार्टी तो एक प्लेटफॉर्म देती है आपको, तो अच्छे से अच्छे लोगों को जुड़ता जाना चाहिए, उसमें क्या दिक्कत है।
हाँ जी,
देखिए, मैं आपके अभी ये जो तीखा सवाल आपने पूछा है ना कि भाई कहीं ना कहीं आप जो है चुनाव लड़ना चाहते हैं,
कभी-कभी ये तो कह दिया कीजिए कि मैं मीठा सवाल भी करता हूँ, सारा तीखा ही क्यों करूँगा मैं।
नहीं मीठा भी करते हो। मैं ये कहना चाह रहा हूँ, ये मुहिम जो है ना माननीय नड्डा जी के द्वारा चलाई गई है। अब जो कोई पूर्व प्रधान है, पूर्व विधायक है, ये हमारे केंद्र नेतृत्व से ये जो कार्यक्रम है ज्वाइनिंग का, ये उसके तहत भी है। ये नहीं है कि कार्यक्रम की जो व्यक्ति चुनाव लड़ना चाहता है या राजनीतिक में हस्तक्षेप है उसका कि चुनाव लड़ने के तहत ही अपने संरक्षण में जो है पार्टी को ज्वाइन करवा रहा है। अब आप देखिए अभी पाँच या छः जनवरी को प्रदेश कार्यालय पे भी बहुत से अन्य प्रदेश पूर्व विधायक जो है कांग्रेस के, वो भी शामिल होना चाह रहे हैं, क्योंकि अब ऐसा कौन रह गया इस भारत में जो माननीय मोदी जी का विरोध करे।
डिक्टेटरशिप ज़्यादा बढ़ गई है मतलब।
डिक्टेटरशिप ज़्यादा नहीं बढ़ गई, ये लोगों का प्रेम है, लोगों का प्रेम है मोदी जी के प्रति।
एक एक आइडियोलॉजिकल सवाल कि ये कहा जाता है कि अगर लोकतंत्र को जीवित रखना है या लोकतंत्र को मजबूत करना है तो एक मजबूत विपक्ष का होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर मजबूत विपक्ष नहीं है तो लोकतंत्र जीवित नहीं रहता या लोकतंत्र स्वस्थ लोकतंत्र नहीं होता। यहाँ पर हर एक विपक्षी को उठा करके आप बीजेपी में ज्वाइन करा रहे हैं तो लोकतंत्र के लिए कहाँ तक बेहतर है ये?
भाई साहब, हम तो जो साफ सोच के व्यक्ति हैं, सबके सब आ रहे हैं, उनको ज्वाइन करा रहे हैं। अब विपक्ष को अगर मजबूत करना, विपक्ष वालों से भेजना, हम सलाह देंगे कि भाई तुम भी जरा सही मेन स्ट्रीम में आओ, हमारे पास आओ, फिर इसकी जरूरत क्या है।
सारे सारे जब एक जगह ही आ जाएंगे तो वही लोकतंत्र की जो खूबसूरती होनी चाहिए, जो मजबूत विपक्ष होगा तो काम होता है, वो रहेगा ही नहीं तो फिर काम बेहतर कैसे होगा?
आसपास इतना बदलाव हो रहा है, इसे देख के भी अगर आप प्रेरित नहीं हो रहे तो फिर भगवान राम आपका भला करे।
भगवान राम किसका भला करे?
जो इसको देख के प्रेरित नहीं हो रहे उनका भी भला करें, जो प्रेरित हो रहे हैं उनका तो भला कर ही रहे हैं।
और सभी हर किसी को उठा करके बीजेपी ज्वाइन करा लो।
नहीं, हर किसी को क्या, ये तो एक
हर किसी को मतलब कहने, हर किसी को मतलब यह है कि भाई, अरे भाई कम से कम कांग्रेस में जो लोग हैं उनको रहने दीजिए, छोड़ दीजिए, बाकी अलग अलग पार्टियों में लोगों को रहने दीजिए, छोड़ दीजिए, अपनी पार्टी के लोगों को काम कराते रहिए, सबको ज्वाइन करा लेंगे आप।
स्वेच्छा से है, जो जुड़ता चला जा रहा है उसे आप कैसे रोक दोगे? यही तो सबसे बड़ा मैसेज है कि यहाँ इतने लोग जुड़ते चले जा रहे हैं कि जिसका कोई वही नहीं रहा। हम किसी को, हम हमारे प्रेरणा देने से पहले तो आदमी खुद प्रेरित है, तभी तो हमने कहा कि जो प्रेरित हो रहे हैं उनको भी राम भला करे, जो नहीं हो रहे उनका भी करे।
नहीं तो प्रेरित होते तो पहले ही होता ना, अभी इतना देरी क्यों?
नहीं, देरी क्या है, कोई ऐसा थोड़ी नहीं, अभी हम कहीं नहीं जा रहे, बहुत लंबे समय है, टेंशन मत लीजिए, अभी और आते जाएंगे, उनसे पूछेगा सवाल तब।
चलिए बाकी लोगों से भी हम चर्चा करेंगे, क्या कह रहे थे भाई?
मोहन भागवत जी ने कहा है कि जो एक हिंदू जो आरएसएस में भी नहीं जाता है वो फिर भी आरएसएस का कार्यकर्ता और वो बीजेपी का भी कार्यकर्ता है। तो ये चीज़ है ना, आप कौन, आप फिर कांग्रेस की बात कर रहे हैं, कांग्रेस हमारे हितों में कम का, कब काम किया कांग्रेस ने? नहीं नहीं बताइए ना आप कब काम किया?
ये तो आप आप थे ना भाई, आप थे, आप लोग अभी तक बीजेपी में नहीं थे, आज आप बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं, कांग्रेस ने अब तक क्या काम किया आप बताओ ना, क्या काम किया आप कांग्रेस ने?
जब भी तो काम नहीं मिले ना, जब भी तो, तो यहाँ है ना, यहाँ काम करेंगे।
मामला क्या है, मतलब सभी सभी लोग बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं, मामला क्या है?
मामला सब कुछ बढ़िया है, फर्स्ट क्लास चल रहा है और सब अच्छे से मेन मामला ज्वाइनिंग हो रही है।
मेन मामला क्यों क्यों ज्वाइन कर रहे हैं भाई?
जिसको राष्ट्र की चिंता है वो भाजपा में आएगा, जिसको राष्ट्र की चिंता नहीं है वो अपने, जिसको परिवारवाद की चिंता है, जिसको अपने परिवार को बढ़ावा देना है, जिसको एक परिवार के, एक विशेष परिवार के लोगों की गुलामी करनी है, उनकी मान वो करनी है, वो देख लीजिए वो दूसरी पार्टी में है। और सभी लोग अपना भाजपा की केंद्र सरकार की नीतियों से प्रभावित होकर, मोदी जी से प्रभावित होकर, जो राष्ट्र में जो जितनी तेज प्रगति से जो विकास कार्य चल रहे हैं अपने आस पास, आपने Uttarakhand में देखा होगा।
सारा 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 डेवलपमेंट बीजेपी कर रही है।
बिल्कुल आपको लग, दिखाई नहीं दे रहा डेवलपमेंट बीजेपी कर रही है। सड़कों का जाल देख लो आप,
हमें तो कर्ज भी दिखाई दे रहा है कि भारत में कितना हो रहा है।
कहाँ कर्ज है? अगर कर्ज
तीन गुना कर्ज 2014 2014 से अब तक तीन गुना कर्ज जो है बीजेपी सरकार ले चुकी है।
मैं आपको बताऊं अखिलेश जी, डेवलपमेंट हो रहा है ना, डेवलपमेंट दिख रहा है ना। आप ये आप मेरी बात से सहमत हो या नहीं हो?
आपसे उधार लेकर के मैं मस्ती से जीता रहूं ये सही है क्या?
आप मेरी बात
आपसे उधार लेकर के मैं मस्ती से जीता रहूं ये सही है क्या?
मस्ती से नहीं जी रहे वो।
मैं कह तो रहा हूँ आपसे उधार लेकर के मैं अपना घर बना लूं, आपसे उधार लेकर के मैं मैं जो हूँ बंगलो बना लूं, गाड़ी खरीद लूं और घूमता रहूं और मैं कहूँगा बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। कर्जा तो कर्जा ही है ना भाई।
अब मैं बता रहा हूँ ना आपको, कर्जे की बात भी बता रहा हूँ मैं आपको। कर्जा आप कह रहे हो कि कर्जा हो रहा है, कर्जा हो रहा है, मैं मान रहा हूँ कर्जा हो रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है, वो कर्जा देश की तरक्की के, राष्ट्र के हित में लग रहा है कर्जा। कहीं जैसे आप कह रहे हैं ना कि मैं बंगलो बना लूँ, मैं गाड़ी, आपको पता है वीआईपी कल्चर मोदी जी ने पहले ही खत्म कर दिया, तो कहाँ बंगलों में और कहाँ गाड़ियों में लग रहा है, मतलब राष्ट्र के, नेशन के डेवलपमेंट में लग रहा है।
कर्जा वैसे भी हो रहा था, जब आईएनएस विक्रांत पर पार्टियां की जा रही थी, अपने अपने परिवार को लेकर घुमा जा रहा था, तब कर्जा हो रहा था, तब वो कर्जा हो रहा था। अब ये
मैं तो कह रहा हूँ कि सब होते हैं जो भी हो।
और, और आपको एक और बता दूं मैं, तब कर्जा नहीं हो रहा था, तब इटली में जाके छुट्टियां मनाई जा रही थी, वो तो तब का आप कर्जा नहीं बता रहे थे कि कर्जा
अभी भी हो रहा है, स्विस बैंक में अभी भी पैसा जमा हो रहा है।
नहीं। सर ऐसा है
रामदेव अभी जो बोल रहे थे काला धन आने वाला वो भी नहीं आया अभी तक। स्विस बैंक का पैसा वहीं पड़ा हुआ है,
नहीं, स्विस बैंक का पैसा वहीं पड़ा हुआ है, काला धन आने वाला है, है ना, आ रहा है, आ रहा है ना, आ रहा है।
आया नहीं, आया नहीं, आया नहीं।
माननीय मोदी जी की रीति नीति देखकर जब से मंदिर बना है तब से ऐसा लगता है कि प्रभु श्री राम का आशीर्वाद हमें भी मिले।
अच्छा, मंदिर मेन मुद्दा है,
बिल्कुल।
मतलब अगर मंदिर नहीं बना होता तो बीजेपी ज्वाइन करने का कोई मतलब नहीं था।
नहीं, फिर भी था अंदर मन में तो फिर भी है, लेकिन कई पीढ़ियां चली गई हमारी इस चीज़ में, तो काफ़ी अच्छा रहा।
मतलब बीजेपी मतलब क्या, ये तो पहले ही खैर ज्वाइन कर चुके, क्या क्या बताएंगे आप लोग? मतलब बेसिकली बीजेपी ज्वाइन करने के पीछे कारण क्या है और दूसरी चीज किन किन के सहयोग से ज्वाइन कर रहे हैं?
मेन बात तो ये है जी, हमारे हैं <clears throat> प्रेमनगर से जो हमारे रिंकू भाई हैं, ये सबके साथ खड़े हैं और इनके जैसा आदमी मैं तो कहता हूँ पूरे Haridwar ज़िले में नहीं होगा।
तो बस हम तो इन्हीं के पीछे हैं जी।
जो इन्होंने कह दिया वो मान लिया।
फाइनल है हमारा हमारा एक तरह से हमारे बाप हैं।
क्या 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 कहेंगे आप?
जी हम मोदी जी से बहुत प्रभावित हुए हैं उनकी जो योजनाएँ हैं।
कौन सी योजना?
कौन सी योजना क्या घरेलू योजना देख लो आप उनकी सिलेंडर से लेके घर बनाने तक की योजना देख लो। और जो उन्हें महिला सुरक्षा बहुत से मुद्दे हैं ऐसे जो प्रभावित करते हैं हमें भाजपा में आने के लिए हमें प्रभावित किया।
महिला सुरक्षा धारा 370
अच्छा, क्या कह रहे हैं?
मतलब मोदी जी के नेतृत्व में जो मोदी जी ने काम किया है उसके धारा 370 महिलाओं की सुरक्षा तीन तलाक ऐसे कई प्रकार की उन्होंने कई काम किए हैं। इसलिए उनसे प्रभावित होकर हमने बीजेपी ज्वाइन करने की इच्छा की है और हम सब जितने भी सारे युवा हैं वो गुरजिंदर सिंह उर्फ रिंकू प्रधान और हमारे अक्षय भैया और और भी कई हमारे भाई संग हैं जो आज हमें इस चीज़ पे लेके आए हैं।
देखिए एक चीज़ है, एक तो हो गया कि भाई पूरी टीम जो आपकी है पूरी टीम जो है बीजेपी ज्वाइन कर रही है, आप ज्वाइन कर रहे हैं, भाई सर्वे सर्वा आप हो गए, लेकिन आपने मतलब किसके साथ में ज्वाइन करने की सोची आपने कि भाई हाँ ये हमें ज्वाइन करा रहे हैं, वो ज्वाइन करा रहे हैं, क्या है?
अक्षय भैया के, Akshay Pratap जी के।
वो आए हैं, वो भी तो अभी, वो तो अभी जल्दी अभी बीजेपी में आए थे, वो तो वो भी तो
वही हमें लेके आए हैं, वही हमें लेके आए हैं।
बीजेपी मतलब बीजेपी संगठन से मतलब नहीं है।
नहीं, क्यों नहीं है? जब आएंगे तो बीजेपी में आएंगे तो बीजेपी का काम भी करेंगे ना, बीजेपी का काम भी करेंगे।
हमारे नेगी भाई हैं ये भी पहले हमारे।
प्रताप जी को अपना Akshay Pratap जी के नेतृत्व में Mahendra Bhatt जी जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उनकी उपस्थिति में रिंकू प्रधान जी ज्वाइन कर रहे हैं। ये बहुत मजबूत आदमी है और प्रेम नगर के अंदर मुझे लगता है जिस प्रकार से समाज सेवा पहले प्रधान भी रहे हैं सलेमपुर राजपूताना से, ऐसा नहीं है। और अक्षय प्रताप जी के साथ जुड़कर एक टीम के साथ, देखिए एक माला को एक एक मोती की जरूरत पड़ती है तो उसका एक माला का हिस्सा रिंकू प्रधान बनकर आया है।
बीजेपी को क्या फायदा होगा?
बीजेपी को बीजेपी के साथ यूँ जुड़ रहा है और प्रेम नगर के अंदर ये फायदा होगा, जो जो ये युवा थे ये पहले वहाँ कांग्रेस को प्रभावित करते थे, लेकिन अब ये जब भाजपा के झंडे के साथ, भाजपा के घर घर में भाजपा के कमल का बटन दबाने के लिए लोगों को जब कहेंगे तो जैसे आप अभी सुना नहीं आपने, उन्होंने कहा ये मेरे बाप हैं, तो जो व्यक्ति आपके सामने इन्हें बाप बता रहा है तो इसका मतलब रिंकू प्रधान की क्या आवश्यकता था वार्ड में है और रिंकू प्रधान ने ऐसा क्या काम करा है जो अपने वो इन्हें अपने बाप बता रहे हैं। बहुत बड़ी बात है, आप इसे देख भी सकते हैं, समझ भी सकते हैं।
अच्छा ये बताइए मुझे, बीजेपी एक्चुअल में क्या ऐसा कर रही है कि सारे युवा जो है बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं?
देखिए अखिलेश जी, वैसे तो आप बहुत अच्छा आप सवाल भी करते हैं सबसे, जैसा मैंने देखा है। और यही बात है कि जैसे ये रिंकू भाई रिंकू भाई हैं, वो प्रधान भी रहे हैं, उप प्रधान रहे हैं सलेमपुर से, अपने उधर से, और ये समाज सेवा करते हैं। आदमी को कोई ना कोई स्टैंड तो चाहिए सेवा करने के लिए, सेवा तो वैसे भी कर ही रहे हैं, लेकिन इन्हें लगा कि भाजपा में जाके मैं ज़्यादा अच्छी सेवा कर सकता हूँ, क्योंकि भाजपा की सरकार ऊपर भी है और नहीं प्रदेश में भी है, उसके उसका लाभ दिलाने के लिए तो किसी ना किसी स्टैंड की ज़रूरत होती है। अभी अकेले तो अपना जितना करते हैं बेचारे करते ही हैं, लेकिन एक स्टैंड की ज़रूरत होती है, तो मैं समझता हूँ इन्होंने बहुत अच्छा ये फैसला लिया है।
ये ये काम तो कांग्रेस से भी हो सकता था।
जी नहीं,
भाई पार्टी, भाई सेवा करनी है तो ऐसा कोई लिखित है कि बीजेपी में आएँगे तभी सेवा करेंगे हम?
वहाँ हो नहीं पा रही।
अरे क्यों नहीं हो पा रही, यही तो मैं जानना चाह रहा हूँ।
उनमें खुद में एकजुटता नहीं है। आप ये देखो ना, हमारे सामने आप एक चीज़ सोचो, हमारे जो जिला जिला अध्यक्ष हैं, आज तक हमें उनका नाम भी नहीं पता। आप हमारे से यहाँ जिला अध्यक्ष का नाम पूछो, यहाँ से पूछो, Haridwar से पूछो, प्रदेश अध्यक्ष का नाम पूछो, हम एक एक चीज़ से उनके, क्योंकि वो काम कर रहे हैं। आप ये बताओ ना, जिस टाइम कोई इंसान पीड़ित होता है उस टाइम कांग्रेस कहाँ खड़ी है? कोरोना काल इतना बड़ा काल आया था, कांग्रेस किस स्टैंड पे खड़ी हुई थी? आप हमें उस चीज़ के लिए बताइए ना। हम उस टाइम घर घर जाके लोगों के लिए जो पूर्ति थी, जो उनसे सामान चाहिए था, वो उन्हें पहुँचा रहे थे।
राहुल गांधी तो न्याय यात्रा निकाल रहे हैं,
उनकी उनके साथ अभी तक न्याय नहीं हुआ तो न्याय यात्रा निकाल के क्या करेंगे?
उनका जो वो इस देश की भावनाओं से जुड़े हुए नहीं है। उनकी जो कहीं ना कहीं वो चाहे कुछ भी हो, उनके जो खून में नज़र आता है वो विदेशी नज़र आता है। वो तो उनकी हिंदुस्तान की भावनाओं का उन्हें नहीं पता है। नहीं तो वो नेता बहुत अच्छे हैं, लेकिन वो यहाँ भावनाओं से नहीं जुड़ पाएँगे, उन्हें नहीं पता है हिंदुस्तान में।
और, और भावना क्या है? वो भावना क्या है? कौन सी भावना है जिससे जुड़ जाएँ ये जो है बड़े नेता? भाई जाहिर सी बात है राहुल गांधी जी तो बहुत फायदा हो जाएगा।
देश प्रेम होता है, राष्ट्र प्रेम होता है, तो वो इस राष्ट्र प्रेम से कभी जुड़ नहीं पाएँगे।
अच्छा, आप ही जवाब दोगे सारा?
अभी कुछ दिन पहले इलेक्शन थे अपना यहाँ पे, इसमें तो एक बंदा बाहर निकलता है, तो एक बंदा बाहर निकलता है, वोटर बाहर निकलता है, तो उससे जैसे हम जैसे मित्र खड़े होते हैं लाइनों में वोट डालने के लिए, तो उससे उसने कहा किसे वोट डाल गया, उसने कहा मैं राष्ट्र हित में डाल गया। तो वहीं एक कांग्रेसी खड़ा था, वो क्या बोला कि देखो सर यहाँ बीजेपी का प्रचार कर रहे हैं, तो आप खुद समझ सकते हैं कि मैं राष्ट्र हित में जब वोट करूंगा तो किसके लिए करूंगा और राष्ट्र हित के बिना वोट करूंगा। तो सबसे पहले आप ये समझना बीजेपी की मानसिकता क्या है, वो राष्ट्र को लेके चलना जानती है।
तो ये चीज तो आपको पहले भी समझ में आ गई होगी, चुनाव में 2019 में समझ में आ गई होगी, और आप 2024 आ गया तब आप आ रहे हैं। ये भी बता दो,
दो हजार नहीं नहीं 2024 में आ रहे हैं, लेकिन हम आज तक जो भी कार्य जो भी कार्य करते थे वो बीजेपी के सहयोग के लिए करते थे। ऐसा होता है ना,
कांग्रेस में रह करके बीजेपी के सहयोग के लिए काम।
बिल्कुल करते थे, बिल्कुल करते थे हम इस चीज़ है। और आप ये चीज़ हमारी उसमें भी उठा सकते हो, कभी हमने कांग्रेस को इतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं किया, लेकिन हमारी जो हमारे नीचे हम जिसके लिए
जब आप बीजेपी में, जब आप, जब आप बीजेपी में रहोगे तो बीजेपी को सपोर्ट करोगे आप?
बिल्कुल खुल के करेंगे। अब तक हम छिपके करते थे, अब खुल के करेंगे।
यार ये तो मामला ही अलग हो गया कि बंकर बना करके थे वो कांग्रेस के साथ, और लेकिन फायदा पहुँचा रहे थे बीजेपी को। इसी चक्कर में जो है कांग्रेस हार रही है मुझे लगता है।
वजह वो नहीं है, अगर एक कार्यकर्ता अपने जिला अध्यक्ष से मिलना चाहे या अप, एक कार्यकर्ता जो कांग्रेस के लिए काम करता है, अगर वो अपने जिला अध्यक्ष से मिलना चाहे तो वहाँ वेटिंग लिस्ट है। और हमें कुछ पता चलता है कि जो यहाँ से विधायक बनते हैं वो ही अपनी समस्या लेके मुख्यमंत्री से नहीं मिल सकते, वो अपने मुख्य मुख्यमंत्री जो केंद्र में बड़े बड़े नेता बैठे हैं उनसे नहीं मिल सकते, तो वो राष्ट्र के लिए क्या काम करेंगे, प्रदेश के लिए क्या काम करेंगे, जिला के लिए क्या काम करेंगे। आप ये देखो ना, अभी हमारे जो एरिया में पानी की सबसे बड़ी समस्या थी, उस टाइम हमारी जो पानी की समस्या थी, हम लोगों ने मिल बांट के काम किया। जो इतनी बड़ी आपदा घोषित हुआ था हमारा क्षेत्र, सबसे बड़ी बात यह है, उसमें हमने लोगों के साथ जा जा के मिल गया, इतने इतने पानी में हम फिरे हैं, उन, उन लोगों के लिए काम किया। हमने वहाँ ये नहीं सोचा कि हम बीजेपी के लिए काम कर रहे हैं या कांग्रेस के लिए काम कर रहे हैं, हम सिर्फ हम मानवता के लिए काम कर रहे थे।
और किसी को कुछ कहना है, कोई मन की बात? मोदी जी, मोदी जी, मोदी जी बहुत मन की बात कहते हैं, और आप
ये हमारे
एक बात कहूँगा कि देखो, प्रधान तो ये है ही है, ये पैसे दिल के भी प्रधान है। ये नहीं होता हर आदमी की मतलब वैसे भी मदद करने में ये नहीं होता कि एक आदमी संगठन में आएगा तो उसकी सेवा करेगा, लेकिन ये आज जो समाज हो गया वो एक संगठन चाहिए। क्योंकि संगठन इसलिए चाहिए क्योंकि जैसे मैं बताऊँ, एक पिलर है, पिलर के ऊपर आदमी कुछ करेगा, प्लेटफॉर्म बनेगा, तभी कुछ कर सकता है। क्योंकि अगर जो पब्लिक है, अब देखो मोदी जी ने बहुत कुछ करा, अब राम बनना, राम मंदिर जो कह लो, हमारे बड़ों ने कितनी कार, हमारे पिताजी खुद कार सेवक थे और उन्होंने मार भी खाई।
अब तक आप किसे सपोर्ट कर रहे थे?
अरे हम तो शुरू से भाजपा ही है, ये तो अभी ले आए तो आना पड़ा। तो हम तो बचपन से, बचपन से। और भाजपा एक ऐसी, मतलब कह लो कि एक हर आदमी के अंदर से ना दिल से वो बोलता है हम भाजपा ही है। कांग्रेस में डर जाता है।
डरता क्यों है?
डरता इसलिए है कि कांग्रेस ने कितने साल राज करा आपको पता होगा, आप तो बहुत पुराने खिलाड़ी इसी काम के हैं जी। क्या मिला हमें आप बताओ, आज मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ, आप बताओ क्या मिला हमें कांग्रेस से?
तो आप बताएंगे। आप बताएंगे ना क्या? जब, जब देश, मैं, मैं कह रहा हूँ, जब, जब
आप बता दो, आज मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ, कांग्रेस से हमें क्या मिला ये बता दो बस।
आईआईएम सबसे पहले, जब भा-, जब बीजेपी की सरकार नहीं थी तो आईआईएम, आईआईएम सबसे पहले।
पंद्रह साल कांग्रेस ने राज करा,
आपने पूछा क्या मिला, मैं बता रहा हूँ ना आपको। जब सुई नहीं बनती थी तो इसके बाद जो है हवाई जहाज बना, हवाई जहाज बना तक का काम जो,
मंदिर नहीं बना, मंदिर नहीं बना, सारे मर गए।
हाँ, तो वही तो कह रहा हूँ। मैंने कब कहा कि, कि मंदिर, मंदिर बना दिया कांग्रेस ने? मंदिर तो, मंदिर किसने बनवाया?
इसीलिए अब राम, अब मंदिर तो भगवान राम ने खुद बनाया।
मंदिर किसने बनवाया? मंदिर किसने बनवाया?
हम तुम क्या, हमारी सांसें तुम्हारी, हमारी किसके हाथ में है? राम के हाथ में। तो अब राम प्रधान और बनेगा अब वाजपेयी। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
ये हमसे ही लगे सवाल करने, एक कांग्रेस ने क्या किया, कांग्रेस ने क्या किया। आप कांग्रेस वाले तो ढंग से जवाब देते नहीं, हम कहाँ से जवाब देंगे? और कांग्रेस के नेताओं से भी पूछेंगे भाई कि कांग्रेस ने क्या काम किया। कांग्रेस ये कहती है कि सुई नहीं थी इस देश में तो हमने हवाई जहाज तक बनाया और आईआईएम बनाए, बड़े-बड़े संस्थान बनाए, एनआईटी बनाई। लेकिन बीजेपी में जो शामिल होता है, बीजेपी के लोगों को कई बार चीजें नहीं दिखती हैं। आपको क्या-क्या दिखती है कांग्रेस की, क्या-क्या दिखता है आपको बीजेपी का, वो कमेंट सेक्शन में अपनी प्रतिक्रिया दीजिए और देखते रहिए the newswala network.
राष्ट्र सर्वोपरि है ना, भारत माँ सर्वोपरि है, इसलिए सुख ही सुख है।
और बीज
एक नारा और है, सब सनातन की जय, सब भक्तन की जय, विश्व का कल्याण, यानी कि विश्व एक अपना परिवार है, सबका कल्याण।
सबके भले में भला।
अब आप दो मिनट इनसे बात कर लूँ मैं। मैं कह रहा हूँ कि ये जो सबके भले में, मतलब भला वास्तव में सबका हो रहा है बीजेपी के शासन में या नहीं?
देखिए, आप देख रहे हैं कि अल्पसंख्यक समाज और ख़ासकर अल्पसंख्यक समाज में मुस्लिम समाज कितनी अधिक मात्रा में आज भारतीय जनता पार्टी में जुड़ने का कार्य कर रहा है।
जो अल्पसंख्यक समाज है अधिकतर बीजेपी के खिलाफ ही बोल रहा है।
देखिए, अब वो कहाँ बोल रहा है हमें तो दिखाई नहीं दे रहा।
बोल तो रहा है ये तो।
कौन से नज़रिए से देख रहे हैं, ये आपका अपना विवेक है।
मैं तो रिपोर्ट की बात कर रहा हूँ, एक्चुअल रिपोर्ट की बात कर रहा हूँ। अधिकतर जो है अल्पसंख्यक समाज बीजेपी के खिलाफ, मोदी के खिलाफ अधिकतर है।
तो वो कुछ चुनिंदा भ्रमित लोग हैं, वरना आज की वास्तविकता 2014 से जो पहले का जो समय था उससे बिल्कुल भिन्न है।
आप मुझे बताइए कि अल्पसंख्यक समाज के लिए, खासतौर पर मुस्लिम समाज के लिए बीजेपी ने क्या किया है कि जिससे कि अल्पसंख्यक समाज जो है बीजेपी के साथ जुड़ा रहे और जुड़े अच्छे से?
जी, मैं, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि जितनी भी योजना जितनी भी योजना है जो हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी ने जो योजना जो चलाई है, उसमें अल्पसंख्यक समाज की हिस्सेदारी तो बराबर है ही, अलग से भी अल्पसंख्यक समाज के लिए अनेकों योजनाएं चलाई हैं।
मैं
अगर
एग्जैक्ट वही जानना चाहता हूँ, ऐसी कौन कौन सी योजनाएं जो स्पेशली अल्पसंख्यक समाज ने बेनिफिट लिया और वो मुस्लिम समाज ये समझे कि बीजेपी उनके साथ है, क्योंकि मुस्लिम समाज ये कहता है कि बीजेपी बिल्कुल अगेंस्ट में है। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि वो कौन कौन सी चीज़ें ताकि आप समझा सकें और वो लोग सुन सकें, समझ सकें।
देखिए, ऐसी कौन सी योजना नहीं है।
सर मैं स्पेशली पॉइंट पूछ रहा हूँ, कौन कौन सी योजना ऐसी बता दीजिए आप, सबसे अच्छी बात, ताकि जनता आपकी बात सुनेगी।
देखिए, अभी विश्वकर्मा योजना लॉन्च हुई है, उसमें भी बराबर की हिस्सेदारी अल्पसंख्यक समाज को मिल रही है, चाहे वो शौचालय हो, चाहे प्रधानमंत्री आवास योजना हो, जितनी भी योजनाएं हैं उसका पूरा पूरा फायदा। और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, ये सभी योजनाएं ये गरीब तबके के लिए, और सबसे ज़्यादा गरीब तबका आप समझ सकते हैं कि मुस्लिम समाज एक बड़ी मात्रा में निवास करता है भारत में, और सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा है और सबसे ज़्यादा जो लाभ है आज भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में मुस्लिम समाज उठा रहा है।
लेकिन अगर हम कुछ अलग चीज़ों की बात करें, जैसे अगर कानून आया, राम मंदिर का वर्डिक्ट आया, धारा तीन सौ सत्तर की बात हुई हो, कानून बना सी ए है ना, तो इन सभी चीज़ों को लेकर के मुस्लिम समाज बिल्कुल अगेंस्ट में था बीजेपी के, खासतौर पे सड़कों पे था तो अधिकतर मुस्लिम मुस्लिम समाज ही दिखा।
और आज क्या है?
वही तो पूछ रहा हूँ मैं,
आज बिल्कुल शांत, कुछ भी नहीं है, क्योंकि जो भ्रम था वो खत्म हो गया, सच्चाई सामने आ गई।
डरा तो नहीं दिया गया?
नहीं, कोई नहीं, हम सबसे अगली सबसे अगली पंक्ति में बैठे हैं हम।
आप आप पॉलिटिकल व्यक्ति हैं तो आपके साथ तो ऐसा हो सकता है, बाकी आम आदमी, आम लोग के साथ तो ऐसा हो सकता है कि वो डर रहे हो, ऐसा उन्होंने कहा।
नहीं, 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 ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल नहीं।
क्या कहेंगे सर?
मेरा तो मानना यह है कि 2014 के बाद विकास का जो पहिया वो तेज़ी से दौड़ रहा। हर समाज के जो मोदी जी के नेतृत्व में जो भारतीय जनता पार्टी ने नारा दिया, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, और फिर बाद में जोड़ा सबका प्रयास। उस सबके प्रयास में अल्पसंख्यक समाज भी भारतीय जनता पार्टी के साथ आ रहा और जो भ्रांतियाँ दूसरे राजनीतिक दलों ने पैदा की थी वो खत्म हो रही। जहाँ तक 370 या 35 ए की बात है, अब वो सारी स्थिति साफ होगी, क्योंकि भ्रम पैदा कर रखा था कि ये हट जाएगा तो ये होगा, इसे हटेंगे तो ये दिक्कत होगी, वो दिक्कतें कुछ नहीं हुई, बल्कि विकास जम्मू कश्मीर में भी हुआ है और वहाँ की आम जनता भी उसको समझ रही है।
मतलब आज जो ज्वाइनिंग है इससे कितना मजबूत हो जाती है पार्टी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी है, अब जनता पार्टी की सरकार चल रही है और जो जितने भी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं उन सबसे प्रेरित हो रही है जनता इस क्षेत्र की। वो चाह रहे हैं कि जो भारतीय जनता पार्टी के जो नीति है और जो उसके द्वारा जो कार्य किए जा रहे हैं जनता के हित में, वो सब लोग देख रहे हैं कि धरती पर दिख रहा है। जब उन्हें दिख रहा है तो वो भी ऐसी पार्टी से जुड़ना चाहेंगे कि भाई जिससे हमारे क्षेत्र का विकास संभव हो, तो क्यों ना हम भी ऐसी पार्टी के साथ जुड़ें।
सारा काम जो है इस वक्त बीजेपी कर रही है, बीजेपी, इसीलिए सब लोग बीजेपी को ज्वाइन कर रहे हैं।
जी हाँ, बिल्कुल।
कांग्रेस के लोगों ने कुछ किया ही नहीं।
कांग्रेस लोगों ने अपने समय के अनुसार जो किया होगा, वर्तमान में हमारे युवा क्या चाहते हैं, वर्तमान में हमें युवा, हमारे युवा क्या चाहते हैं समय में, अपने समय में जिसको जैसा अच्छा लगा किया।
कांग्रेस के लोग, कांग्रेस के लोगों ने कुछ काम किया है ना?
अगर वास्तव में अस्थाई अस्थायित्व लाना है तो हमें हमेशा अच्छा काम करना पड़ेगा, और जो काम सही नहीं होते तो उनका जो है ना, उनको
नहीं, उतने समय तक स्थायित्व था अगर कांग्रेस का, तो कांग्रेस ने बेहतर काम किया था और स्थायित्व बना हुआ था उनका।
अस्थायित्व नहीं बना हुआ था,
पचास साल, साठ साल, सत्तर साल का जिक्र कर रहे हैं आप लोग।
अस्थायित्व नहीं बना हुआ था। चले उस स्टार्टिंग हुई थी, देश आज़ाद हुआ था, तो हर आदमी देख रहा था मेरे देश को किस प्रकार की सरकार की आवश्यकता है, ठीक है। तो उस समय आया, अब समय आया, अब समय आया।
और उस वक्त, उस वक्त समय था कि कांग्रेस का सरकार बनी रहे, अभी समय आया कि बीजेपी आ जाती है, बाद में फिर रिवर्ट हो जाएगा।
नहीं नहीं नहीं, लोग देख रहे थे, अपना एक जो है अलग अल्टरनेट ढूंढ रहे थे कि भाई कहाँ से हमारे देश का विकास संभव हो सकता है।
हो सकता है अल्टरनेट फिर से लोग ढूंढना शुरू करें, किसी और को देखें बाद में।
नहीं, अभी तो ऐसी स्थिति नहीं है।
अभी नहीं है।
अभी तो अभी तो भारतीय जनता पार्टी और जब भारतीय जनता पार्टी को सभी लोग ज्वाइन कर रहे हैं, क्यों? उसके विकास के कार्य को देखें, सीधी सर्व समाज के हित के लिए यह पार्टी काम कर रही है और देश के हित के लिए काम कर रही है।
धन्यवाद।